हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आपको एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज चर्चा करेंगे आपके साथ आपके मंथली राशिफल को लेकर के, यानी कि जो मासिक राशिफल है, और ये मंथली राशिफल फरवरी 2024 का है। और इस फरवरी 2024 में ग्रहों की जो स्थिति गोचर में बनेगी उसके आधार पर आप सभी 12 लगन राशि के जो हमारे जातक हैं उनको अपने जीवन में फरवरी माह में किस प्रकार के परिणामों की प्राप्ति होगी अलग-अलग क्षेत्रों में, इसके विषय में हम आपसे चर्चा करेंगे, बात करेंगे। और अगर हम उचित समझेंगे कि भाई कहीं कुछ नकारात्मक परिणामों का भी प्राप्त होने की संभावना अगर हमें लगेगी आपको, तो हम अंत में आपको रेमेडीज भी देंगे, कुछ आसान सरल अचूक उपाय वो भी आपको देंगे। तो आप ये अंत तक देखें पूरा वीडियो, उपाय भी आपको मिलेंगे। और जब आपको उपाय हम देंगे तो ये ही सोच करके देते हैं कि आपको उसमें ज़्यादा टाइम ना लगे, आराम से आप उन उपायों को श्रद्धा के साथ करें तो उसके रिजल्ट्स भी आपको बहुत ही बेहतर मिलेंगे। लेकिन साथियों, आप मेरे ठीक पीछे स्क्रीन पर चार्ट देख पा रहे होंगे, ये मेष लगन राशि के जातकों का चार्ट है। और आज हम जो चर्चा कर रहे हैं इस कार्यक्रम के दौरान, वो भी हम जो एरीज असेंडेंट बेस्ड पर्सन्स हैं उन्हीं के विषय में बात करेंगे, उन्हीं के मंथली राशिफल की बात आपसे होगी। तो साथियों, चार्ट में ये सारी ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है आपकी सहूलियत के लिए, आपकी आसानी के लिए, ताकि आप भी चार्ट के द्वारा देख सकें, जान सकें कौन से ग्रह किन ग्रहों के साथ संबंध बना रहे हैं, किस राशि में बैठे हैं, किस भाव में बैठे हैं। लेकिन साथियों, ये सब चीज तो आपको जानकारी इसकी मिल जाएगी चार्ट से, लेकिन इसके अतिरिक्त कुछ और भी ऐसे ग्रह हैं जो फरवरी के महीने में यहां से अपना राशि परिवर्तन करके निकलेंगे। कब निकलेंगे, किस राशि में जाएंगे, इसकी जानकारी भी हम आपको पूरी संक्षेप में देने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आइए ग्रह गोचर की स्थिति से आपको अवगत करा देते हैं, उसके बाद फिर आपके साथ चर्चा करेंगे आपके राशिफल को लेकर के। तो साथियों, सबसे पहले सूर्य ग्रह की बात होगी कि सूर्य ग्रह जो है ये अभी सूर्य, मंगल और बुध आप मेष लगन राशि के जो हमारे जातक हैं जिनका एरीज असेंडेंट है, उनके दशम भाव में बैठे हैं ये तीनों ग्रह, जैसा कि आप चार्ट में भी देख पा रहे होंगे। सूर्य, मंगल और बुध वहां पर 10 लिखा हुआ है, यानी कि शनि की राशि है, मकर राशि है। और इस राशि में ये तीन ग्रह एक साथ बैठे हैं और मकर राशि के स्वामी होते हैं शनि ग्रह, तो शनि के घर में ये तीन ग्रह बैठे हुए हैं, सूर्य, मंगल और बुध।
मंगल की स्थिति बहुत अच्छी है, बहुत बेहतर है। यूं तो यहां पर सूर्य के साथ उन्होंने राजयोग भी बनाया हुआ है, सूर्य बुध के साथ मिलकर के राजयोग बना हुआ है। तीनों ग्रहों के कारण तीन ग्रहों ने अपना एक अच्छा राजयोग का निर्माण किया है मिलकर के। लेकिन साथियों सूर्य जो है वो यहां से तेरह फरवरी को अपना राशि परिवर्तन करके इस राशि से बाहर निकलेंगे, मकर राशि से, और अपनी शत्रु राशि कुंभ में उनका प्रवेश होगा। शत्रु राशि से ही निकलेंगे, शनि के घर से निकलेंगे, शनि के घर में ही प्रवेश करेंगे। शनि की जो दूसरी राशि है कुंभ, इलेवेंथ हाउस में, जहां पर स्वयं शनि देव भी बैठे हुए हैं, वहीं पर सूर्य देव का भी प्रवेश होगा उस राशि में तेरह फरवरी को, और फिर ये माह के अंत तक वहां पर बने रहेंगे। लेकिन उसके बाद देखिए, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इनका जो साथ है वहां पर अपने शत्रु ग्रह शनि के साथ रहेगा इनका संबंध। शनि यूं तो इनके पुत्र हैं, लेकिन वैसे इनका और उनका आपस में जो है वो शत्रु का संबंध है। तो सूर्य जो है जब वहां पर जाएंगे तेरह फरवरी को, माह के अंत तक अपने शत्रु ग्रह शनि के साथ उनका युति बनेगा। और इसके अतिरिक्त इनके समग्रह बुध भी बीस फरवरी से उनके साथ भी ये यहां पर इसी राशि में, इसी भाव में उनके साथ भी अपना संबंध बनाएंगे, बुध के साथ। बात आगे मंगल की करते हैं। मंगल जो है देखिए पांच फरवरी को, महीने की पांच तारीख को फरवरी की, ये अपनी मित्र राशि धनु से निकलेंगे, जहां पर नौ नंबर लिखा है, जहां शुक्र बैठे हैं, और वहां से निकल करके फिर ये पांच फरवरी को अपनी उच्च राशि मकर में प्रवेश करेंगे दशम भाव में, जहां पर सूर्य और बुध के साथ ये बैठे हुए हैं, और इन दोनों ग्रहों के साथ फिर इनका संबंध बनेगा पांच फरवरी से लेके तेरह फरवरी तक सूर्य के साथ और बीस फरवरी तक बुध के साथ। ये स्थिति इनकी रहेगी। और जब ये यहां पर आएंगे तो ये मार्गी भी होंगे, उदय भी होंगे, तो इनकी बहुत अच्छी पोजीशन में रहेंगे ये मंगल पूरे महीने, पांच फरवरी से लेकर के और अट्ठाईस फरवरी तक। बुध की बात कर लेते हैं। बुध जो है वो बीस फरवरी को मकर राशि से निकलेंगे राशि परिवर्तन करते हुए, और ये अपनी सम राशि कुंभ में करेंगे प्रवेश इलेवेंथ हाउस में, जहां पर सूर्यदेव और शनि दोनों एक साथ बैठे हुए हैं। वहां पर ये जाएंगे बीस फरवरी को, लेकिन जब ये जाएंगे तो ये मार्गी और अस्त अवस्था में जाएंगे, अस्त हो चुके होंगे, तो इनकी पोजीशन थोड़ी कमजोर होगी। जब ये वहां पर जाएंगे बीस फरवरी को तो फिर ये माह के अंत तक सूर्य के साथ रहेंगे वहां पर, और अपने समग्रह शनि के साथ भी बैठेंगे पूरे महीने के अंत तक। आगे बात करेंगे आपसे शुक्र की, कि शुक्र ग्रह जो है अभी जहां पर नौ नंबर लिखा हुआ है वहां पर बैठे हुए आप उनको देख रहे हैं। लेकिन साथियों बताना चाहेंगे कि बारह फरवरी को ये बारह फरवरी तक रहेंगे यहां पर धनु राशि में, अपनी सम राशि में, लेकिन यहां से फिर ये राशि परिवर्तन करेंगे 12 फरवरी को और अपनी सम राशि धनु से निकल करके ये अपनी मित्र राशि मकर में करेंगे प्रवेश शनि के घर में। शनि इनके बहुत ही परम मित्र हैं, उनके घर में इनका प्रवेश होगा तथा माह के अंत तक फिर ये अपनी मित्र राशि मकर में ही बने रहेंगे दशम भाव में। और इस राशि में इनका संबंध अपने मित्र ग्रह बुध के साथ 20 फरवरी तक रहेगा, 12 फरवरी से लेकर के, और पूरे माह यानी कि माह के अंत तक मंगल के साथ इनका संबंध रहेगा शुक्र का। तो ये स्थिति शुक्र की रहेगी। अब बात करते हैं शनि ग्रह की। देखिए शनि तो पहले से ही मौजूद हैं अपनी स्वयं की राशि कुंभ में, इलेवेंथ हाउस में, लेकिन क्या होगा कि ये 12 फरवरी को पश्चिम में अस्त हो जाएंगे। रहेंगे तो ये इसी राशि में, अपना राशि परिवर्तन इन्होंने नहीं करना है, लेकिन ये क्या हो जाएंगे, अस्त हो जाएंगे। मार्गी भी होंगे और अस्त होंगे। और 1 फरवरी से 12 फरवरी तक ये मार्गी और उदय दोनों रहेंगे और 12 फरवरी से लेकर माह के अंत तक ये अस्त रहेंगे, क्योंकि सूर्य इनके नजदीक आ रहे हैं तो ये अस्त हो जाएंगे 12 फरवरी को। अब बात राहु की कर लेते हैं। राहु जो है अपनी समराशि मीन में पूरे माह ऐसे ही बने रहेंगे द्वादश भाव में और ट्वेल्थ हाउस में, बृहस्पति की राशि में, और केतु जो है वो भी अपनी समराशि कन्या में बने रहेंगे पूरे माह छठे भाव में। तो ये थी ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको अवगत कराया है। अब इन ग्रहों के आधार पर आपको किस प्रकार के फरवरी 2024 में रिजल्ट्स मिलेंगे मेष लगन राशि के जातकों को, इसके विषय में बताएंगे। अलग अलग क्षेत्रों में किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलने की संभावना बन रही है। सबसे पहले बात करेंगे आप मेष लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके करियर के विषय में, उनके प्रोफेशन के विषय में। करियर आपका कैसा रहेगा? देखिए आपसे बताना चाहेंगे, तो हमने जैसा कि आरंभ में कहा भी था जब ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत करा रहे थे कि सूर्य और मंगल और बुध, ये तीन, सूर्य तो यहां पर बैठेंगे दशम भाव में आपके करियर में तेरह तारीख तक, तेरह दिन रहेंगे ये। मंगल पूरे माह रहेंगे पांच फरवरी से, और बुध जो है वो बीस तारीख तक यहां बने रहेंगे। तो भाई आपके कार्य क्षेत्र में तो आपके लिए बस पूरे माह अगर हम ये कहें कि किसी प्रकार की कोई कमी आपके लिए नहीं रहेगी। आप कार्य क्षेत्र में आपका बहुत प्रभुत्व भी बना रहेगा, सभी पर आपका प्रभाव बना रहेगा और सभी लोग आपकी बात को मानेंगे भी, फॉलो भी करेंगे और आप सफलता की सीढ़ियां भी चढ़ेंगे, यानी कि सफलता भी प्राप्त करेंगे। जो भी जिम्मेदारियां आपके पास हैं, जो भी आपका प्रोफाइल है, जो भी कार्य आप करते हैं, वो सभी कार्य आपके जो है कार्य क्षेत्र से संबंधित पूर्ण रूप से सफल होंगे और पदोन्नति की भी बहुत प्रबल संभावना बन रही है। और जो व्यापारी हैं उनका व्यापार, उनका बिजनेस बहुत ही अच्छे ढंग से ग्रो करेगा और आपको उसके लिए जो आपका बिजनेस ग्रो करेगा उसमें आपको नेम फेम भी मिलेगा, आपका नाम भी होगा। अगर आप कोई प्रोडक्ट है आपके जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या ट्रेडिंग कर रहे हैं, उसमें आपका बिजनेस में भी आपका सिक्का चलेगा। तो इस प्रकार के रिजल्ट्स आपको अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित मेष लगन राशि के जातकों को मिलेंगे।
साथियों, आपसे बताना चाहते हैं कि आपकी जो इनकम है उसकी स्थिति कैसी रहेगी इस फरवरी माह में। तो आपसे बताना चाहेंगे कि 1 फरवरी से और 12 फरवरी तक के बीच का जो समय है, इसमें धन का आगमन पूर्ण रूप से बना रहेगा, मित्रों का सहयोग पूर्ण रूप से मिलेगा आपको। लेकिन 12 तारीख से लेके माह के अंत तक, क्योंकि शनि अस्त हो रहे हैं, तो आपके धन के आगमन में कमी बनेगी या फिर कह सकते हैं रुकावट पैदा होंगी। और आप अपने मित्रों पर भी आंख बंद करके 12 फरवरी से माह के अंत तक पूरी तरह से विश्वास ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और अपने जो घर के बड़े भाई बहन हैं उन पर भी डिपेंड होने की कोशिश ना करें, अन्यथा निराशा ही हाथ लगेगी। आगे बात करते हैं कि सुख सुविधाएं कैसी रहेंगी। आपको बताना चाहेंगे साथियों कि देखिए, 12 फरवरी से लेके और माह के अंत तक आपको सुख सुविधाओं का पूरा लाभ प्राप्त करेंगे आप, और आप कोई वाहन आदि भी परचेज कर सकते हैं। साथ ही प्रॉपर्टी से संबंधित कोई डील भी आप फाइनल अगर करना चाहते हैं तो वो भी आप आराम से कर पाएंगे। इस बात का भी योग बना हुआ है कि आप कोई प्रॉपर्टी आदि की भी खरीद फरोख्त करें। लेकिन अगर कोई बेचना चाहते हैं तो अभी ना बेचें, अभी उसमें थोड़ा सा रुके रहें कुछ समय। तो साथियों, अब आगे बात करेंगे कि प्रेम संबंध कैसे रहेंगे। तो साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, इस माह की 12 तारीख से लेके और माह के अंत तक का जो समय है, ये लास्ट का जो आखिरी 15-14 दिन है, 12 फरवरी से 28 फरवरी तक 15-16 दिन जो है, इसमें अगर आप पहले से ही किसी के साथ आपका रोमांस चल रहा है या लव अफेयर चल रहा है या लिव इन रिलेशन में है, तो आपके और उनके बीच में वाद विवाद होने की पूरी पूरी संभावना है। और छोटी छोटी सी बातों को लेकर के आपकी कहासुनी भी हो सकती है, एक दूसरे के साथ तनाव भी पैदा हो सकता है। तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखें। 12 फरवरी के बाद इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो इससे आपको बचना है। साथियों, आगे आपको बताएंगे कि देखिए, अगर आप कोई शादी विवाह का प्लान रखते हैं तो अभी उसका योग नहीं है शादी विवाह का, और अभी तो इसी प्रकार का है कि अभी जो आपके संबंध चल रहे हैं उन्हीं को ही अगर आप मेंटेन रख लें तो भी बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि यहाँ पर ग्रह जो हैं उनका जो संकेत है वो कुछ इसी प्रकार का है कि भाई आपके और उनके आपके साथी के बीच में कुछ मनमुटाव जैसी स्थिति पैदा हो सकती है, इसकी पूरी संभावना है। वैवाहिक संबंधों की बात कर लेते हैं कि वैवाहिक संबंध आपके कैसे रहेंगे। देखिए, वैवाहिक संबंध में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी, वैवाहिक सुख पूर्ण रूप से प्राप्त करेंगे आप, और वैवाहिक जीवन आपका बहुत ही सरल और अच्छे ढंग से निकलेगा। कोई दूर तक प्रॉब्लम आपको उसमें नहीं होने वाली। और अगर कोई प्रॉब्लम बाय द वे होती भी है तो उसका हाथों हाथ कोई ना कोई सॉल्यूशन ऐसा निकल जाएगा कि जो आपके लिए कोई तनाव वाली बात नहीं होगी।
आगे बात करते हैं पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि पारिवारिक संबंध जो हैं आपके, ये 12 फरवरी तक तो थोड़ा सा इनमें कुछ आपके और आपके परिजनों के बीच में कुछ मनमुटाव या आपका मतभेद या मनभेद, कुछ इस तरीके की बातें हो सकती हैं, लेकिन 12 फरवरी से लेकर माह के अंत तक का जो समय होगा उसमें आपके संबंध अच्छे रहेंगे, बहुत अच्छे संबंध बने रहेंगे, किसी प्रकार का कोई वाद विवाद नहीं होगा आपके और उनके बीच में। और अगर कोई प्रॉपर्टी आदि को लेकर के भी कोई पहले से कोई मसला है वो भी सॉल्व होगा 12 फरवरी के बाद, उसके भी, उसको लेकर के भी टेंशन समाप्त होंगी। अब बात करेंगे आपसे शिक्षा को लेकर के कि जो छात्र हैं, शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं मेष लगन राशि के, उनके लिए कैसा रहेगा। प्रिय साथियों, 1 फरवरी से लेके और 12 फरवरी तक का जो टाइम है ये तो आपके लिए थोड़ा कठिन तपस्या वाला है, तो इसमें आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा अपनी एजुकेशन से संबंधित, अगर आपको कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति आप चाहते हैं। लेकिन 13 फरवरी से लेकर महीने के अंत तक का जो समय है, ड्यूरेशन, इसमें परेशानियां तो आपको आएंगी, ऐसा नहीं है, कठिनाइयां तो काफी आएंगी आपको अपनी एजुकेशन को पूरा करने में, लेकिन अगर आपने उन सब की परवाह ना करते हुए और अपनी पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पर रखा तो ये भी यकीन मानिए कि रिजल्ट्स भी आपको बहुत रिमार्केबल आपको मतलब सक्सेस मिलेगी, बहुत अच्छी, जो आपने एक्सपेक्ट ना किया हो कि भाई मैं इतनी परसेंटेज मेरी मार्क्स की मुझे मिल जाएगी, आपने स्वयं ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, इतने अच्छे मार्क्स आएंगे, बहुत अच्छा सफलता प्राप्त करेंगे, बशर्ते कि आप पूरा फोकस अपना पढ़ाई पर रखें, क्योंकि परेशानियां कम नहीं आएंगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। संतान की बात कर लेते हैं। संतान को भी कुछ इसी प्रकार के रिजल्ट्स मिलने जा रहे हैं, यानी कि संतान की ओर से माता पिता को। लेकिन संतान अगर परिश्रम करेगी और जहां पर भी है, जिस क्षेत्र में भी है, वो जो भी कार्य करते हैं, अगर वो चाहते हैं कि उनको बेटर रिजल्ट्स की प्राप्ति हो तो उनको इसके लिए कड़ी मेहनत के लिए अपना मन बनाना पड़ेगा। अगर आप कड़ी मेहनत करेंगे तो कोई दुनिया की ताकत नहीं है कि जो आपको अच्छे रिजल्ट्स से रोक सके मिलने से। और माता पिता को भी बहुत आपके ऊपर प्राउड फील होगा, कुछ ज़्यादा ही कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे जिसकी आपने उम्मीद भी ना की हो। अंत में बात करेंगे आपके स्वास्थ्य को लेकर के। देखिए, स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखिएगा, हेल्थ का जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि हेल्थ के इश्यूज चलते रहेंगे, छुटमुट छुटमुट समस्याएं आपके स्वास्थ्य को लेकर के बनती रहेंगी, तो उनका उन सब चीज़ों का आप बहुत ध्यान रखिएगा। अगर आप लापरवाही करेंगे तो प्रॉब्लम और ज़्यादा इंक्रीज हो सकती है, बढ़ सकती है, तो आपको ये चीज़ों का ध्यान यहाँ पर रखना पड़ेगा।
साथियों, अब आपको बताएंगे उपाय, क्या उपाय आपको करने चाहिए। उपाय आपको एक ही करना है, क्योंकि शनि अस्त हो रहे हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपके मित्र भी आपके साथ हों, प्रेम संबंध आपके बेहतर हों, तो भाई फिर शनिदेव के मंदिर जरूर जाना शुरू कर दीजिए और शनिदेव की उपासना शुरू कर दीजिए। एक काम तो ये करें और दूसरा काम ये करें कि सूर्यदेव को प्रतिदिन जल जरूर दें। ये बहुत आवश्यक है आपके लिए पूरे माह। तो ये आप एक तो सूर्यदेव को जल दें, अर्घ दें तांबे के कलश से। ओम घृणी सूर्याय नमः, एक माला इस मंत्र की भी उसी समय जल अर्घ देते देते आपको करनी है मनी मन। इसके अतिरिक्त मां दुर्गा की पूजा नित्य प्रतिदिन करेंगे तो स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। तो आपको करना है सूर्यदेव को अर्घ देना है, शनिदेव की पूजा करनी है शनिवार के दिन। महिलाएं पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर के सरसों के तेल का दीपक जलाएं अगर उन्हें कोई समस्या आ रही है अपने प्रेम संबंधों को लेकर के, तो ये काम जरूर करें। और माँ भक-, दुर्गा की भक्ति और उनकी आराधना, पूजा अर्चना, आरती, ये सब आपको करना है। ये हैं उपाय आपके लिए। तो मेरे प्रिय साथियों, ये था आप मेष लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली राशिफल फरवरी 2024 का। आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें वीडियो, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इसका लाभ ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड बनते हैं उन सभी की वीडियोस सीधे समय रहते विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए फिर बेल आइकन जरूर पुश कर दीजिए। तो साथियों, अब इसी के साथ हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपनी वाणी को भी देना चाहेंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेनी चाहेंगे इजाजत। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।